तो भाई लोग, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों को mx player पर पिछले कुछ समय में आए पांच बेहतरीन कोरियन ड्रामास के बारे में बताऊंगा। अगर आप mx player पर हिंदी में डब्ड कोई korean drama देखने की सोच रहे हैं जो ज्यादा पुरानी ना हो, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। आपको इन ड्रामास के बारे में वो सारी डिटेल पता चल जाएंगी जिससे आप कंफर्म हो जाएंगे कि आपको इनमें से सबसे पहले कौन सा देखना है। तो बस वीडियो को पूरा देखिए और इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो फिर चलिए बिना किसी देरी के सीधे शुरू करते हैं। अगर आप एक light hearted fun to watch series देखने की सोच रहे हैं तो ये सीरीज आपके लिए है, जो एक हॉरर कॉमेडी रोमांस फैंटेसी और सुपर नेचुरल जोनरा की सीरीज है, जिसे आपको पूरा देखने के लिए एक घंटे के टोटल सोलह एपिसोड देखने होंगे। तो अब चलिए सीधे बात करते हैं सीरीज के प्लॉट की, जो बेसिकली कहानी दिखाती है हाई स्कूल के एक लड़के बोंग पेल की, जिसके पास एक सुपर नेचुरल एबिलिटी है, या यूं कहें कि एक सुपर पावर है कि वो भूतों को देख और सुन सकता है। पर कुछ समय के बाद उसे ये भी पता लगता है कि वो उन्हें टच भी कर सकता है और अपने इसी जर्नी के दौरान वो ह्यून जी से मिलता है, जो एक फीमेल घोस्ट है और वो पांच साल पहले मर चुकी है। अब बेसिकली इन दोनों के साथ आने के बाद जो एडवेंचर शुरू होते हैं, ये सीरीज बेसिकली इसी बारे में है, जिसमें आपको ढेर सारे फनी या ह्यूमरस मोमेंट्स, मिस्ट्री और रोमांस भी देखने को मिलेगा, जिसे आप बहुत एंजॉय करेंगे। लेकिन तब जब आप इसे इसके ओरिजिनल लैंग्वेज में इंग्लिश सबटाइटल के साथ देखेंगे। और मैं ऐसा इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये mx player पर हिंदी में आई है और mx player के हिंदी डब ने इसे खराब करने में कोई कसर नहीं छोड़ा है। बाकी आप समझदार हैं, आप खुद डिसाइड कर लें कि आप इसे कैसे देखेंगे। ये ड्रामा स्पेशली उनके लिए है जो मिस्ट्री और थ्रिलर के साथ साथ फैंटेसी वाली चीजें देखना पसंद करते हैं और साथ ही जिन्हें रिवेंज ड्रामा भी देखना अच्छा लगता है। तो अगर आप इस जोनरा की सीरीज देखना पसंद करते हैं तो आपको इसे पूरा देखने के लिए एक घंटे के राउंड के टोटल सोलह एपिसोड्स देखने होंगे। तो अब अगर सीधे बात करूं सीरीज के प्लॉट की, जो बेसिकली कहानी दिखाती है हे ई की, जो एक रूथलेस लॉयर है और वो कभी भी कोई केस नहीं हारती और अगर हारने के कगार पर हो भी तो वो उसे जीतने के लिए कुछ भी कर सकती है। और अपने इसी केस के सिलसिले में वो एक प्रिजनर हुआसा से मिलती है, जो एक मर्डर केस में जेल की सजा काट रही है। लेकिन तब सब कुछ बदल जाता है जब हे ई हुआसा से मिलती है और उन दोनों की बॉडी आपस में स्विच कर जाती है, यानी कि ये उसके बॉडी में और वो इसके बॉडी में। अब बेसिकली यहीं से इस सीरीज की असली कहानी शुरू होती है। अब दोनों कैसे सिचुएशन से बाहर आएंगे या आ भी पाएंगे या नहीं, इसकी वजह क्या है। अब जब दोनों को एक अलग जिंदगी जीने का मौका मिला है तो वो इसे कैसे हैंडल करेंगे, बेसिकली इन्हीं सारे बातों के अराउंड इस सीरीज की कहानी घूमती है, जिसमें आपको एक अच्छी मर्डर मिस्ट्री रिवेंज ड्रामा देखने को मिलती है। तो अगर आप इस तरह के ड्रामास देखना पसंद करते हैं तो आप इसे mx player पर हिंदी में देख सकते हैं। कहने को तो ये एक थ्रिलर, मिस्ट्री, कॉमेडी और रोमांस जोनरा की सीरीज है, पर आपको इस सीरीज में mainly crime drama based thriller और मिस्ट्री ही ज्यादा देखने को मिलेगी। और बेशक ये एक अच्छी ड्रामा सीरीज है जो आपको पसंद आएगी, जिसे आपको पूरा देखने के लिए एक घंटे के अराउंड के टोटल सोलह एपिसोड्स देखने होंगे। अब सीधे अगर आपको इस सीरीज के प्लॉट के बारे में बताऊं, जो बेसिकली कहानी दिखाती है कोरिया के एक सबवे की, जहां एक सीरियल किलर घूम रहा है और वो लगातार लोगों की हत्याएं कर रहा है और वो हत्या करने के बाद वहाँ एक निशान छोड़ जाता है और उसी को पकड़ने में हमारा मेन लीड या हीरो लगा हुआ है।
और इसी सीरियल किलर या घोस्ट को ढूँढने के दौरान हमारा हीरो इस सीरीज़ की फीमेल लीड से मिलता है, जो अपनी मिसिंग सिस्टर को ढूंढ रही है। अब इन दोनों के मिलने के बाद दोनों कैसे इस केस से जुड़ जाते हैं और साथ मिलकर उस किलर या घोस्ट को ढूँढने में लग जाते हैं। ये सीरीज़ बेसिकली इसी बारे में है। अब वो किलर या घोस्ट कौन है, वो ऐसा क्यों कर रहा है, इन सारे बातों का जवाब आपको ये सीरीज़ देती है। बाकी एक अच्छे ड्रामा को खराब कैसे किया जाता है mx player से अच्छा ये कोई नहीं जानता। बाकी अगर आपको इस सीरीज़ का मज़ा और अच्छे से लेना है तो आप इसे इसके ओरिजिनल लैंग्वेज में ही देखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो अगर आपको वुसिया फैंटेसी ड्रामा देखना पसंद है, जिसमें आपको god, demons, creature, super powers और भी बहुत कुछ देखने को मिलता है तो ये सीरीज़ आपको ज़रूर पसंद आएगी, जिसे आपको पूरा देखने के लिए 45 मिनट के राउंड के टोटल 43 एपिसोड्स देखने होंगे। अब अगर आपको जल्दी से इस सीरीज़ के प्लॉट के बारे में बताऊँ, जो बेसिकली कहानी फॉलो करती है, एक आदमी की जो किसी तरह टाइम ट्रेवल करके पास्ट में चला जाता है, जहाँ वो एक मंकी में बदल गया है, या यूँ कहें कि ह्यूमन मंकी में बदल गया है, और उसी दौरान एक बर्ड भी एक लड़की में बदल जाती है, और दोनों एक दूसरे की हेल्प के साथ इस नई दुनिया में रहने लगते हैं। इस दौरान बहुत सारे इंसिडेंट्स होते हैं, पर एक दिन उस ह्यूमन मंकी को बचाने में उस लड़की की जान चली जाती है और फिर यहीं से शुरू होती है सीरीज़ की असली कहानी, जहां एक साधारण सा मंकी एक मंकी किंग बनने की जर्नी पर निकल जाता है और वो इस जर्नी में गॉड से लड़कर उस लड़की की सोल को वापस लाना चाहता है, पर वहां तक पहुंचना इतना आसान तो नहीं होने वाला और ये ड्रामा उसकी इसी जर्नी को दिखाती है, जिसमें आपको ढेर सारे action, fantasy elements, god, demons, creatures और भी बहुत कुछ देखने को मिलता है। तो अगर आप इस तरह की सीरीज़ देखना पसंद करते हैं तो आप इसे mx player पर हिंदी में देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि एक एक्शन, थ्रिलर, हॉरर और साइफाई जॉनरा की सीरीज है। तो अगर आप इस जॉनरा को पसंद करते हैं तो फिर आगे सुनो। इस सीरीज को आपको पूरा देखने के लिए एक घंटे के राउंड के टोटल बारह एपिसोड्स देखने होंगे। और हाँ, एक बात आपको पहले ही बता दूं कि ये सीरीज आपको बोर तो बिल्कुल नहीं होने देगी। तो अब अगर बात करूँ सीरीज के प्लॉट की, जो बेसिकली कहानी फॉलो करती है, जब एक शहर के पास एक बहुत बड़ा सिंक होल बन जाता है और उससे एक मिस्टीरियस स्मोक या फॉग बाहर निकलता रहता है और जो कोई भी उस स्मोक को ब्रीथ या इनहेल करता है वो एक म्यूटेंट या फिर ज़ॉम्बी की तरह बन जाता है। और इन सारी घटनाओं के बीच इस सीरीज़ का लीड एक मर्डर मिस्ट्री सॉल्व करने में लगा हुआ है और सब कुछ कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्टेड है। अब ये सीरीज़ बेसिकली इसी मर्डर मिस्ट्री और उस सिंक होल के मिस्ट्री के अराउंड घूमती है। तो अगर आप zombie, creepy creatures, mystery, action इन सब चीजों को देखना पसंद करते हैं तो ये सीरीज़ आपको ज़रूर देखनी चाहिए। और आप इसे देखें उससे पहले आपको एक वार्निंग ज़रूर दे दूं कि आप इसे देखते वक्त अपना दिमाग बहुत ज्यादा यूज मत कीजिएगा, आप इसे एंजॉय करेंगे, जो mx player पर हिंदी में अवेलेबल है।
तो हम अपनी आज की वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा और क्या आपने इनमें से कोई भी सीरीज देखी है, हमें अपनी राय comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूं। तो फिर मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।